ठीक है। सो दोस्तों आइए अपने शुरू करते हैं एक बहुत ही बेहतर, इंटरेस्टिंग और सिंपल टॉपिक, छोटा टॉपिक है, right, which is called three D geometry. ठीक है, क्या नाम है टॉपिक का sir? Sir three D geometry. Sir जरा बताइए इस टॉपिक के बारे में हम लोग को कुछ। दोस्तों अभी तक, अभी तक जब मैं बोल रहा हूं तो मैं, मेरा बोलने का मतलब है क्लास टेन तक, अपने क्लास टेन तक जो भी बातें की हैं अपने ने, अपने लोगों ने जो भी पढ़ाई की है उसके तहत अपने लोगों ने क्या जाना है, अपने लोगों ने इस बात को जाना है दोस्तों कि टू डायमेंशनल प्लेन क्या होता है। टू डायमेंशनल प्लेन क्या होता है का मतलब आप लोग ने you know बहुत सारे ग्राफ शीट्स को भरा है जिसमें आप लोगों ने क्या पढ़ा है, एक्स axis और वाई axis, मतलब ये एक हो गया वाई axis और एक हो गया एक्स axis. इस तरह के फिगर्स के बारे में आप लोगों ने पढ़ाई की है। जी हाँ सर, हम लोगों ने इस तरह के बारे में पढ़ाई की है। लेकिन एक बात बताओ आप लोग मेरे को, या मैं आप लोग को एक बात बता दूं, किसी चीज को लोकेट करने के लिए ऐसे कंसेप्ट्स का you know birth हुआ था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है, लेट्स से एक बॉल है एक रूम के अंदर, ठीक है ना, आपको उसको लोकेट करना है, तो टू डी कंसेप्ट काम नहीं आता है। जितने भी हमारे बिल्डिंग्स बनते हैं या जो भी कोई भी एक ऑब्जेक्ट का लोकेशन ढूंढना है वो हमेशा थ्री डिमेंशनल में पाया जाता है। मैं आप लोग को एक एग्जांपल देता हूं। आपके सामने आप लोगों को एक बॉल नजर आ रहा है। जी हाँ सर, बिल्कुल बॉल नजर आ रहा है। ये एक रूम है, ठीक है, ये एक रूम है, ठीक है। इस रूम में एक बॉल है हवा में, ठीक है, मतलब लेट्स से कि किसी ने फोटो ले लिया हवा में इसका, ठीक है ना, बॉल बाउंस कर रहा था, किसी ने इस रूम में इस बॉल का फोटो ले लिया, ठीक है। आपको बोला गया कि कोऑर्डिनेट्स या पॉइंट्स के टर्म्स में इस बॉल का एग्जैक्ट लोकेशन हमें बताओ। आपको कहा गया कि कोऑर्डिनेट सिस्टम के थ्रू इस बॉल का एग्जैक्ट लोकेशन हमें बताओ। अब दोस्तों आप में से काफी लोग क्या पढ़े हो अभी तक वो देखो। आप लोग बोलोगे कि सर देखो ये बॉल, आप लोग बोलोगे कि सर देखो जो अपने पढ़ के आए हैं अभी तक, जो अपने पढ़े हैं दो axis का या टू डायमेंशनल का, ये बॉल दीवार से कितना राइट की तरफ है, ये बॉल दीवार से, दीवार मतलब वॉल, वॉल से कितना राइट की तरफ है ये आप लोग बता दिए, ठीक है ना। जमीन से कितना ऊपर है आप लोगों ने ये भी बता दिया। तो क्या बॉल का एग्जैक्ट लोकेशन का पता लग गया क्या? नहीं सर, नहीं लगा। सोच के एक बार देखो, अरे पीछे भी तो एक वॉल है, ये वाला वॉल आप लोगों को पीछे में नजर आ रहा है, नहीं आ रहा है नजर? सर नजर आ रहा है सर।
तो उस वॉल के कितना आगे है बॉल, उस बारे में भी तो आप बात करोगे कि नहीं करोगे? <coughs> पीछे में जो वॉल है, एक्सक्यूज मी, पीछे में जो वॉल है, जो अपना बॉल है यहाँ पर, वो पीछे वाली वॉल से कितना सामने है, कितना आगे है, आपको ये भी तो बताना पड़ेगा ना। ये देखो यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक का भी तो कुछ डिस्टेंस होगा पीछे वाले वॉल से, बॉल का। हाँ सर, अब आप लोग बताओ, अब क्या आप लोग बेहतर तरीके से बॉल का लोकेशन नहीं बता पाओगे क्या? हाँ सर, बेहतर तरीके से बॉल का लोकेशन बता पाएँगे। तो कहने का मतलब ये है कि now is the time to come into the world of three dimensions and not two dimensions. एक बार बिफोर we proceed, एक बार आप लोग मेरे को ये बताओ कि आप लोगों को बेसिक आइडिया कि क्या है ये थ्री डी, वो क्लियर हो गया है क्या? मेरा आइडिया इधर पे ये डेमोन्स्ट्रेट करने का केवल ये था कि आप लोग को एक हिंट मिले, क्लू मिले कि चल क्या रहा है, लॉजिकली चल रहा है कि नहीं चल रहा बात, आप लोग को वो क्लू मिले। सर उतना क्लियर है कि नहीं क्लियर है? हाँ ना बोलिए फटाफट। यस सर, हाँ सर, वेरी गुड, हाँ गुड। अब सर बात को आगे समझिए। आप लोग बोल रहे हो कि हाँ सर ये बात क्लियर है। अब मैं क्या बोलता हूँ कि अब अगर आप लोग को इतना बात क्लियर है तो आप लोग बात को आगे समझिए। ये है कंसेप्ट दोस्तों टू डी का। जैसा कि मैं आपको कह रहा हूँ कि टू डायमेंशनल का और थ्री डायमेंशनल का फर्क है, तो अब आप लोग थ्री डायमेंशनल के बारे में समझ गए कि क्यों थ्री डायमेंशनल, अ, फिगर्स के बारे में पढ़ना जरूरी है, because they give you a more approximate और I would say appropriate location of an item. बराबर? जी हाँ सर बराबर। अब आप लोग देखो, अब आप लोग यहाँ पर देखो, ठीक है, हाँ सर बताओ, देख रहे हैं हम लोग। अभी तक अपने लोग दोस्तों कैसा प्लेन्स के बारे में पढ़े थे? अभी तक अपने लोग केवल एक्स वाई प्लेन के बारे में पढ़े हैं। एक्स वाई प्लेन के बारे में का मतलब अभी तक क्या पढ़े हैं अपने लोग? ऐसे एक वाई axis होता है, ऐसे एक एक्स axis होता है, राइट। अपने लोग इसके बारे में पढ़ाई की है अभी तक। जी हाँ सर बिल्कुल, अपने लोग इधर पढ़ाई की है। और फिर भी कोई भी ऑब्जेक्ट का लोकेशन होता था हम लोग इसको लोकेट करते थे अलग-अलग जगह पे एंड प्लॉटिंग चलती थी इस तरह से, राइट। बट जैसा कि अब आप लोग समझ चुके हो कि now you are into the world of three D, तो अब आप लोगों का जो ग्राफ्स है वो थोड़ा सा और इमर्ज होगा। मैं ये नहीं बोल रहा टफ होगा, वो थोड़ा सा और इमर्ज होगा और थोड़ा सा बेहतर तरीके से आप लोगों को उसको समझना पड़ेगा। अच्छा सर ये बात है, जी हाँ बिल्कुल ये बात है। खैर जानिए सर इसके बारे में अब सुनिएगा। अब दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर तीन प्लेन्स आपको नजर आ रहे हैं। सर तीन प्लेन्स आप लोगों को नजर आ रहे हैं, ठीक है ना। अगर आप लोग क्लियरली देख रहे हो, एक है ग्रीन शेडो में, एक है ग्रीन शेडो में, ये है एक्स जेड प्लेन। अच्छा, अब जब बात एक्स जेड प्लेन की हो ही रही है, जब बात एक्स जेड प्लेन की हो ही रही है तो मैं आपको ये बता दूं कि यहां पर ये जो सामने में आपको ये एरो दिख रहा है, और मैं रेड से अगर इंडिकेट करूं, ये जो सामने में आपको ये एरो दिख रहा है, ये आपका एक्स axis को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अगर ये एक्स है तो इसके पीछे वाला एक्स डैश होगा, समझ गया ना आप, ये वाला एरो ये एक्स डैश रिप्रेजेंट कर रहा है, करेक्ट। यहां पर दोस्तों ये जो है हमारा, जैसा कि आप लोग यहां पर पा सकते हो, ये जो है ये हमारा वाई axis रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये वाई है तो ये वाई डैश है, ठीक है कि नहीं। ध्यान से सुनिएगा, हाँ, यहां पर हर बात आप लोगों को बहुत क्रूशियली याद रखना है। ये जेड है तो ये नीचे में हमारा क्या है सर, ये हमारा जेड डैश है, परफेक्ट है सर। सर इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हमें। अब मैं बोला सुनो, अब मैं बोला सुनो सर, क्या एक कंसेप्ट या एक बात आप लोगों को फील करना है। सर क्या फील करना है हमें दोस्तों, आप लोगों को यह बात फील करना है कि जब आप बात कर रहे हो एक्स axis का, तो आप बात कर रहे हो आगे या पीछे का। देखो ना, एक्स सामने में है और एक्स पीछे भी है। आप आगे और पीछे का बात कर रहे हो जब आप मेरे से एक्स axis की बात कर रहे हो, राइट। जब आप मेरे से एक्स axis की बात कर रहे हो, आप मेरे से सामने का और पीछे का बात कर रहे हो, करेक्ट। जब आप मेरे से वाई axis का बात कर रहे हो तो आप मेरे से राइट और आप मेरे से लेफ्ट का बात कर रहे हो। और जब आप मेरे से जेड axis का बात कर रहे हो तो आप मेरे से ऊपर और नीचे का बात कर रहे हो। जैसा कि मैंने आज क्लास के शुरुआत में बताया कि ये जो हवा में बॉल आपको दिखाई पड़ रहा है, हवा में जो बॉल आपको दिखाई पड़ रहा है उसके तीन लोकेशन है। एक लेफ्ट वाले दीवार से वो कितना राइट है, एक नीचे वाली जमीन से वो कितना ऊपर है, और एक पीछे वाले दीवार से वो कितना सामने है। ये रिप्रेजेंट कर रहा है दोस्तों आपका एक्स, वाई और जेड कंसेप्ट रिस्पेक्टिवली। अच्छा सर फिर से, एक्स कितना सामने या पीछे है कोई ऑब्जेक्ट वो दिखा रहा है, वाई कोई ऑब्जेक्ट लेफ्ट है या राइट है वो दिखा रहा है, और जेड दिखा रहा है कोई ऑब्जेक्ट ऊपर है या नीचे है। अच्छा जी हाँ सर बिल्कुल ये बात है, जी हाँ सर बिल्कुल ये बात है। सर अब आप बात को आगे बढ़ाइए प्लीज। बोला ठीक है, मैं बोला ठीक है, अगर आपने कहा हमने किया। तो सर जब अपने लोग बात को आगे बढ़ाएंगे, प्लीज लिसन वेरी केयरफुली दोस्तों, है ना, बहुत हौले हौले चल रहे हैं बात को लेकर। इसमें क्या शुरुआती सम्स इतना टफ नहीं है, इसमें खाली कंसेप्ट शुरुआत में समझना थोड़ा सा स्टूडेंट्स को मुश्किल होता है, तो मैं कंसेप्ट के साथ टाइम स्पेंड कर रहा हूं। सुनो आप, ठीक है। ये जो ग्रीन वाला आप लोगों को नजर आ रहा है दोस्तों, ये जो ग्रीन वाला आप लोगों को नजर आ रहा है, that is what, that is called XZ plane. Sir XZ plane क्यों बोल रहे हैं उसको? क्योंकि देखो वो ऊपर से नीचे और सामने से पीछे, ऊपर से नीचे मतलब जेड और सामने से पीछे मतलब बिल्कुल एक्स, तो यानी कि एक्सजेड प्लेन, करेक्ट। आज आप लोग ये ब्लू वाला देखो, अगर आप लोग ये ब्लू वाला देख रहे हो तो ये किस प्लेन को रिप्रेजेंट कर रहा है? आप सबसे पहले ये देखो, ये रिप्रेजेंट कर रहा है, देखो लेफ्ट से राइट यानी कि वाई और ऊपर से नीचे यानी कि जेड, बिल्कुल। तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है वाई जेड प्लेन को, ठीक है। लेकिन अगर आप ये ऑरेंज वाला देखोगे, अगर आप ऑरेंज वाला जो देखोगे, मतलब ऑरेंज वाला जो पूरा आपको बॉक्स दिखाई पड़ रहा है, अगर आप उसको देखोगे तो उसका क्या है, वो एक्स की तरफ भाग रहा है और वाई की तरफ भाग रहा है। मतलब देखो ना, वो लेफ्ट राइट है और सामने पीछे है, फिर से लेफ्ट राइट है, देख पा रहे हो, और सामने पीछे है। So that is representing what, that is representing X Y plane. Got it sir, got it sir. दोस्तों अब आप लोग को ये बात पता है कि जब अपने लोग पहले पढ़ते थे, पहले पढ़ते थे in the sense two D में पढ़ते थे वाई और एक्स के बारे में, तो अपने लोग का जो हर क्वार्टर होता था उसको मैंने नाम ही ले दिया, हर, हर बॉक्स को अपने क्वाड्रेंट बोलते थे। क्वाड्रेंट वन, क्वाड्रेंट टू, ये हो गया अपने लोग का क्वाड्रेंट थ्री और ये हो गया अपने लोग का क्वाड्रेंट फोर। अपने बॉक्स बोल सकते हैं या क्वाड्रेंट बोलते थे इसको। क्वाड्रेंट मतलब कॉर्नर्स, फोर कॉर्नर्स we had. यहां पर अगर आप लोग दोस्तों क्लियरली देख पा रहे हो, यहां पर दोस्तों अगर आप लोग क्लियरली देख पा रहे हो तो आप लोग क्या नोटिस करोगे, प्लीज कंफर्म करना, आप लोग अग्री करते हो कि नहीं। ये हो गया वन, सुनना, ये हो गया टू, अब ऊपर में पीछे की तरफ, ऊपर में पीछे की तरफ हो गया थ्री, ऊपर में पीछे की तरफ और ऊपर में सामने की तरफ हो गया फोर, ठीक है ना। वन टू थ्री फोर इधर हो गया, और नीचे में भी सेम चीज रिपीट करिए, फाइव पीछे की तरफ सिक्स, उधर पे पीछे की तरफ सेवन और इधर सामने की तरफ एट, फाइव सिक्स सेवन एट। तो यानी कि यहां पर आठ क्वार्टर्स है वैसे, या आठ कॉर्नर्स है वैसे, या आठ बॉक्सेस है वैसे। तो यहां पर जो हर एरिया है, हर जो यूनिक बॉक्स है, उसको अपने लोग क्वाड्रेंट नहीं, अपने लोग उसको ऑक्टेंट बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ऑक्टेंट। तो जब मैं बार बार टर्म यूज करूं ऑक्टेंट, तो मत बोल, मत सोचना कि क्या चल रहा है। जैसे क्वाड्रेंट में जो बॉक्सेस होते थे तो वो क्वाड्रेंट इसलिए होता था because वो फोर में डिवाइडेड था। ये ऑक्टेंट इसलिए क्योंकि ये आठ में डिवाइडेड है। ये ऑक्टेंट क्यों है? ये ऑक्टेंट इसलिए है क्योंकि ये आठ में डिवाइडेड है। सर सबको क्लियर है क्या यहां तक? हाँ ना बोलना पड़ेगा, स्लो स्लो चल रहा हूं। यस सर, हाँ, ऑल राइट, यस सर, ठीक है, Okay great, perfect. Sir अब सुनिए आप लोग, सर अब आप सुनिए एक बात को। जी हाँ सर, सर जब भी अपने लोग ऐसा डिस्कशन में एंटर करते हैं ना, जब भी अपने लोग ऐसा डिस्कशन में एंटर करते हैं ना, तो अपने लोग को ट्रिक्स और techniques to remember the positive and negative values. जैसे क्वाड्रेंट्स में क्या होता था, जब अपने क्वाड्रेंट पढ़ते तो अपने पढ़ते थे ना कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों एक्स और वाई पॉजिटिव है, सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स नेगेटिव है वाई पॉजिटिव है, थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों नेगेटिव है, फोर्थ क्वाड्रेंट में let's say अपने लोग का एक्स पॉजिटिव है वाई नेगेटिव है, मतलब इस तरह का बातचीत अपने लोग का चलते रहता था, इजंट it? हाँ सर बिल्कुल ऐसा बातचीत अपने लोग का चलते रहता था। मैं क्या कह रहा हूँ कि ये पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी के बारे में तो आपको क्वाड्रेंट्स में भी पढ़ना पड़ेगा सर, पढ़-, मतलब ऑक्टेंट्स में भी पढ़ना पड़ेगा, थ्री डी में भी पढ़ना पड़ेगा सर, बिल्कुल पढ़ना पड़ेगा। तो आइए अपने लोग उसकी तरफ चले, आइए अपने लोग उसकी तरफ चले। मैं आप लोगों को याद रखने का तरीका बताता हूं। सबसे पहले मैं क्या बता रहा हूं सर आपको, मैं सबसे पहले याद रखने का तरीका बता रहा हूं क्योंकि स्टूडेंट्स लोग को याद नहीं रहता। मैं आपको बोल रहा हूं कि इसको एक बिल्डिंग की तरह समझ लो। ये जो डायग्राम आपको दिखाई पड़ रहा है ना, इसको आप बिल्डिंग की तरह समझ लो, ठीक है कि नहीं है। अब आप ऐसा सोचो कि इस बिल्डिंग में दो फ्लोर्स है। फिर से बोलिए सर, इस बिल्डिंग में आप ऐसा समझ लो कि इस बिल्डिंग के अंदर जो है फ्लोर्स जो है वो दो फ्लोर्स है, ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सुनिएगा, हाँ, इस बिल्डिंग में कितने फ्लोर्स हैं? दो, अ, दो फ्लोर्स हैं। All right sir, got it. आपने कहा कि इस बिल्डिंग में दो फ्लोर है, ऐसा समझ लो। और ये मान लो कि इन हर फ्लोर पे चार फ्लैट्स है, हर फ्लोर, हर फ्लोर में कितने फ्लैट्स हैं? हर फ्लोर में दोस्तों चार फ्लैट है, ठीक है सर, परफेक्ट है। अब आप लोग सुनिए, सबसे पहले तो मैं क्या कर रहा हूं, सबसे पहले तो मैं क्या लिख रहा हूं आप लोग नोटिस करिएगा। हाँ सर बताइए। सबसे पहले तो दोस्तों मैं इस बारे में आपको बता दूं, सबसे पहले तो दोस्तों मैं इस बारे में आप लोग को बता दूं कि एक्स वाई और जेड लिखना आप लोग को आ जाए। ये देखो, जैसे यहां पर ये हमारा जो होता है, ये हमारा जेड है, ये जेड डैश है, है ना, ये हमारा वाई है, ये हमारा वाई डैश है, और यहां पर सामने में ये हमारा एक्स है, ये हमारा एक्स डैश है। सबसे पहले आप ये समझ लो, ठीक है सर, समझ लिया। अब आप लोग को ये रियलाइज करना है और इस बात की क्लैरिटी रखनी है। सुनिएगा, इस बात की क्लैरिटी रखनी है। सबसे पहले आप किस फ्लोर में लाई करते हो, सबसे पहले तो आप मेरे को ये बताओ आप किस फ्लोर में लाई करते हो, सबसे पहले आपको ये क्लैरिटी होनी चाहिए। अगर मैं बताऊं आपको flat number wise, flat number wise बताऊं ना, तो फ्लैट नंबर वाइज आप किस तरह से देखोगे, first flat, second flat, third flat, fourth flat, और ये जो भी मैं फ्लैट बोल रहा हूं ये रियल लाइफ में ऑक्टेंट है। First octant, second octant, third octant, fourth octant, fifth octant, sixth octant, seventh octant उधर पीछे में, और एट्थ ऑक्टेंट। ये आठ ऑक्टेंट्स है सर, ये आठ ऑक्टेंट्स है सर। सर बिल्कुल ठीक है सर, मतलब आप बोल रहे हो आप ऊपर वाली मंजिल से स्टार्ट कर रहे हो। जी हाँ बिल्कुल, मैं ऊपर वाली मंजिल से स्टार्ट कर रहा हूं। अब आप लोग सुनने का कोशिश करें, बताइए सर क्या सुनना है क्या समझना है। मैं क्या कहता हूं, मैं क्या कहता हूं सुनो, ट्रिक ये याद रखने का है, अगर आप फर्स्ट फ्लोर पे हो, आप ऊपर वाले फ्लोर पे हो, ऊपर या नीचे को सुन लीजिएगा, मैं एक बात बता देता हूं आपको कैसे समझ, मैंने कैसे समझा था और उसी तरह से आपको याद रखना है। ऊपर या नीचे, मतलब ऊपर वाले फ्लोर में हो या नीचे वाले फ्लोर में आप रहते हो, अगर वो चीज को रिप्रेजेंट करना है तो Z will be used. अच्छा, अब इस बिल्डिंग का दो पार्ट्स है, एक लेफ्ट वाला साइड है, एक राइट वाला साइड है। अगर आप बिल्डिंग का लेफ्ट लेफ्ट वाले पार्ट में रहते हो या राइट वाले पार्ट में रहते हो, अगर आपको इस बारे में अपने किसी फ्रेंड को बताना है तो आप वाई का पॉइंट बताओगे, ठीक है कि नहीं है सर? अब ऐसा है कि लेफ्ट और राइट हो गया। अब आप सामने की तरफ रहते हो, जैसे वन और फोर है, वन और फोर ऑक्टेंट दिख रहे हैं ना, या फिर आप पीछे की तरफ रहते हो जैसे टू और थ्री, वो आपको अपने फ्रेंड को बताना है तो, या फिर जैसे यहां पर भी था फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है ना, फाइव और एट सामने में है, सिक्स और सेवन पीछे की तरफ है, राइट। तो अगर आपको यह बताना है आगे फ्रंट और बैक, है ना, बेसिकली इसको आप बोल सकते हो फ्रंट या बैक, अगर आपको किसी को यह बताना है तो एक्स axis. अभी सुनना ध्यान से, अभी सुनना ध्यान से आप लोग, है ना। हाँ सर, अगर आप फर्स्ट फ्लोर पे रहते हो, सुनो, अगर आप फर्स्ट फ्लोर पे रहते हो, ग्राउंड फ्लोर पे नहीं, अभी अपने बात फर्स्ट फ्लोर का कर रहे हैं, ठीक है, अभी अपने बात फर्स्ट फ्लोर का कर रहे हैं दोस्तों। अगर आप फर्स्ट फ्लोर पे रहते हो, एक बात तो तय है कि आप ऊपर रहते हो और ऊपर में जेड पॉजिटिव रहेगा। मैंने क्या कहा, ऊपर नीचे कौन इंडिकेट करता है, जेड, वो जेड का डिपार्टमेंट है। ऊपर मतलब पॉजिटिव, नीचे मतलब नेगेटिव, सीधी बात, नो बकवास, है ना। वैसे ही राइट मतलब पॉजिटिव, लेफ्ट मतलब नेगेटिव, आगे मतलब पॉजिटिव, पीछे मतलब नेगेटिव, सीधी बात, नो बकवास, है ना। हाँ सर, तो अब आप, आप, आप लोग एक चीज क्लियरली समझ लो, अगर आप फर्स्ट फ्लोर पे रहते हो बिल्डिंग के, ठीक है ना, मतलब ऊपर वाली फ्लोर में, तो ये बात तो तय है कि जेड पॉजिटिव होगा। ये रहा देखिए, Z positive, Z positive, Z positive, Z positive, और पहले चारों क्वाड्रेंट्स के लिए जेड पॉजिटिव है, आप लोग देख पा रहे हो, वन टू थ्री फोर। क्यों पॉजिटिव है? तो क्या आप फर्स्ट फ्लोर पे रह रहे हो, समझ पा रहे हो? जी हाँ बिल्कुल सर, समझ पा रहे हैं सर। बात नंबर दो दोस्तों, बात नंबर दो। अब दूसरा सवाल, एक बार ऊपर नीचे का, अच्छा, और नीचे में जो भी रहेगा, मतलब ग्राउंड फ्लोर में जो भी रहेगा वो नेगेटिव है, मतलब उसके लिए जेड नेगेटिव होगा। देख पा रहे हो आप लोग क्लियरली? I believe आप लोग क्लियरली देख पा रहे हो कि जेड उनके लिए नेगेटिव रहेगा। जी हाँ सर, सर ये बात तो हम लोग देख पा रहे हैं। मैं बोला वेरी गुड। अब सुनो, ऊपर और नीचे का हो गया, ऊपर और नीचे का क्लैरिटी हो गया आप लोग को। जी हाँ सर, ऊपर और नीचे का हमारा क्लैरिटी बिल्कुल हो गया। अब सर, अब सर जवाब इस बात का दीजिए। सर किस बात का जवाब दें दोस्तों? अब जवाब इस बात का दीजिए कि आप राइट की तरफ रहते हो या लेफ्ट की तरफ रहते हो। मान लो सुनो, मान लो सुनो, आप अगर राइट की तरफ रहते हो, जैसे अपने लोग बात करते हैं वन और टू का, वन और टू दिख रहा है आप लोग को? हाँ सर दिख रहा है। और वैसे ही फाइव और सिक्स आपको दिख रहा है? हाँ सर हमें दिख रहा है। वन और टू और फाइव और सिक्स के बारे में खास बात क्या है? जो लोग flat one, flat two, flat five और फ्लैट सिक्स में रह रहे हैं उनके बारे में खास बात क्या है कि ये चारों राइट में रह रहे हैं, और राइट और लेफ्ट किसका डिपार्टमेंट है? वाई का। तो मतलब जो वन टू फाइव सिक्स है उनके लिए क्या होगा? पॉजिटिव होगा। वाई देख लीजिए बिल्कुल पॉजिटिव है, वन टू फाइव और सिक्स के लिए पॉजिटिव है वाई। सर बिल्कुल सही कहते हो आप। और सामने में कौन रह रहा है? फ्लैट सामने में किसका है? सामने की तरफ किसका है? फ्रंट फेसिंग किसका फ्लैट है? एक होता है बैक फेसिंग, एक होता है फ्रंट फेसिंग। अगर आप लोगों को क्लियरली नजर आ रहा है दोस्तों तो वन फोर, ठीक है, फाइव, और ध्यान से सुनिएगा, वन फोर फाइव और एट, ये लोग फ्रंट फेसिंग फ्लैट है, चेक कर लो, ये वन फोर फाइव और एट। फ्रंट और बैक किसका डिपार्टमेंट है? एक्स का। तो ये देखिए वन पॉजिटिव है, फोर पॉजिटिव है, ठीक है, और क्या है, वन है, फोर है, फाइव है, फाइव पॉजिटिव है, और सामने की तरफ कौन है? एट है, एट पॉजिटिव है। अच्छा, और बाकी सब नेगेटिव है। कोई अगर लेफ्ट में रहा, लेफ्ट में रहा तो वाई नेगेटिव होगा, लेफ्ट में रहा तो वाई नेगेटिव होगा, नीचे रहा तो जेड नेगेटिव रहेगा, और पीछे की तरफ रहा तो एक्स नेगेटिव रहेगा। दोस्तों अब इजी लग रहा है कि नहीं? हाँ ना बोलना पड़ेगा, हाँ ना बोलना पड़ेगा सबको। कम ऑन दोस्तों, हाँ ना बोलना पड़ेगा। अब हर ऑक्टेंट का, हर ऑक्टेंट का एक्स वाई जेड वैल्यू मतलब पॉजिटिव होगा या नेगेटिव वो अपने निकाल सकते हैं। इतना तक बात क्लियर है कि नहीं? फिर आइए सबका निकालते हैं एक एक करके। हाँ बिल्कुल सर, वेरी इजी सर, हाँ बिल्कुल इजी है दोस्त, अगर आप समझ रहे हो और सुन रहे हो। Yes very good, yes sir, ठीक है, बेहतर बेहतर सर। सर आगे बात करिए आप। मैं बोला ओके आगे बात करते हैं। अब दोस्तों चलिए थोड़ा सा और हौले हौले प्यार से आगे बढ़े, ठीक है ना। हाँ सर सुनिए, अब आपसे कोई पूछ लिया, मान लेते हैं, मान लेते हैं आप सुबह सुबह उठे, कोई पूछ लिया कि भाई एक बात बताओ, फिफ्थ क्वाड्रेंट में एक्स वाई जेड में कौन सा पॉजिटिव कौन सा नेगेटिव होता है? फिफ्थ क्वाड्रेंट में आप सीधी सी बात ऐसे सोचो, देखो one two three four five, five में अब फाइव कहां पर है? ये है फाइव। आप लोग इसके बारे में सोचिए एक बार, ठीक है। फाइव ग्राउंड फ्लोर पे रह रहा है मतलब जेड नेगेटिव होगा, फाइव ग्राउंड फ्लोर पे रह रहा है मतलब जेड नेगेटिव होगा, हटाओ इसको और बताओ। अच्छा राइट की तरफ रह रहा है मतलब ये बात तो खुशी है कि वाई पॉजिटिव होगा, और फ्रंट फेसिंग अपार्टमेंट में रह रहा है तो एक्स भी पॉजिटिव होगा, तो प्लस प्लस माइनस, तो फिफ्थ क्वाड्रेंट का देखिए प्लस प्लस माइनस आप लोग का आ गया। ओ सर समझ में आया। कोई आपसे पूछ लिया सेवन का बता, देखो सेवन आपका पीछे की तरफ है, दिख रहा है आप लोग को? हाँ सर पीछे की तरफ है मतलब एक्स नेगेटिव है, लेफ्ट साइड में इसका अपार्टमेंट है मतलब वाई भी नेगेटिव है, और नीचे की तरफ रह रहा है, नीचे की तरफ रह रहा है मतलब जेड भी नेगेटिव है। ओ देख लीजिए सेवन के लिए minus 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 minus, इसके जीवन में नेगेटिविटी ही भरती है।
सबसे खराब फ्लैट शायद इसी को मिला है जो फ्लैट सेवन में रह रहा है। ये जो मैं वर्ड्स यूज कर रहा हूं फ्लैट, इसको अपने को ऑक्टेंट समझना है। मैं ऑक्टेंट्स की बात कर रहा हूं, हर ऑक्टेंट पे एक्स पॉजिटिव है, वाई नेगेटिव है या क्या है, उस बारे में मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। I believe आप लोगों को समझ में आ गया दोस्त। हाँ सर, हम लोगों को रीजनेबली ये बात तो समझ में आ गया, आप थोड़ा सा सम्स का डिस्कशन भी शुरू कर सकते हो। मैं बोला ओके, अगर आप लोगों ने कहा है कि सम्स का डिस्कशन शुरू कर सकते हैं तो शुरू करते हैं, फिर देर किस बात की। एक बात याद रखिएगा, सबसे पहले कुछ बेसिक बातें मैं आप लोग को बता दे रहा हूं, हालांकि इस लेवल पर बताने की जरूरत है नहीं जितना आप लोग समझ चुके हो, बट स्टिल एक बार बता देना है, मेरे को सेफ लग रहा है। सुनिए, अपने लोग जब वो पढ़ते थे, क्या नाम है अपना, टू डी, मतलब कार्टेशियन प्लेन के बारे में पढ़ते थे टू डी में, तो अपने लोग क्या देखते थे? मान लो आप, मान लो आप अपने लोग एक व्हाइट शीट पे चलते हैं ना, हाँ सर। अब देखो आप, मान लीजिए ये एक axis है, राइट, ये वाई axis है, मैं टू डी की बात कर रहा हूं, है ना, ये एक्स axis है। दोस्तों जब ये वाई और एक्स axis होता था, कोई आपको बोलता था कि भाई एक बात बता, एक बात बता, एक्स axis पर एक पॉइंट है, एक पॉइंट एक्स axis पर है, तो उसका वाई का वैल्यू क्या होगा? अरे यार सीधी सी बात है, अगर कोई एक्स पे है तो वाई क्या होगा उस समय? सर जीरो ही होगा, सर जीरो ही होगा, और क्या ही होगा। अगर कोई चीज एक्स पर है तो उधर पे वाई क्या होगा? जीरो होगा। सेम चीज मैं यहां पर बता रहा हूं थ्री डी में आप लोगों को ऐसा बोला जाएगा, थ्री डी में आपको ऐसा बोला जाएगा कि एक पॉइंट है जो एक्सजेड प्लेन पर है। मैंने दिखाया था ना एक्सजेड प्लेन ग्रीन कलर का, फिर ब्लू कलर का, और ऐसे अलग अलग कलर्स का प्लेन दिखाया था। अगर कोई चीज एक्सजेड प्लेन पर है, तो अगर कोई चीज अगर एक्सजेड प्लेन पर है सर, अगर कोई चीज एक्सजेड प्लेन पर है तो आपसे पूछा जाएगा कि उसका वाई वैल्यू क्या होगा। अरे तो अगर एक्सजेड प्लेन पर है तो वाई जीरो होगा, वाई जेड प्लेन पर है तो उसका एक्स जीरो होगा, और अगर कोई चीज आपका एक्स वाई प्लेन पर है तो उस सिनेरियो में जेड will be zero. सीधी बात, नो बकवास। सर बात तो आपका समझ में आया, सर बात तो पूरा लॉजिकल और आपका बात समझ में आया भी। Yes sir, yes sir, sir आगे बात करें आप। मैं बोला ओके, अब आगे बात करते हैं। सुनिएगा क्वेश्चंस दोस्तों धीरे धीरे बढ़ेगा, धीरे धीरे लेवल एलिवेट होगा। सबसे पहले तो आपका क्वेश्चन है, सबसे पहले आपका क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा, है ना। हाँ सर, नेम द ऑक्टेंट, एकदम बेसिक से शुरू करते हैं ना। Name the octant in which the following points lie. सुनिएगा, नेम द ऑक्टेंट मतलब first octant, second octant, third octant, fourth octant, fifth octant, sixth octant, seventh octant, eighth octant, किस ऑक्टेंट में लाई करता है? Name the octant in which, in which the following points In which the following points lie. Correct? जी हाँ सर, बिल्कुल करेक्ट। तो जिस ऑक्टेंट में ये लाई करते हैं वो अपने को निकालना है। मैं कुछ क्वेश्चंस लिख लूं आपके सामने, है ना। वन टू थ्री ये है पहला, क्योंकि देखो एक्स और वाई वाला दिन गया, अब आपको जो कोऑर्डिनेट दिया हुआ रहेगा वो एक्स कॉमा वाई में नहीं, x comma y comma z के टर्म्स में दिया हुआ रहेगा। You have got to realise this, ठीक है। दूसरा four comma minus two comma three, मैं तीन चार क्वेश्चन एक साथ लिख ले रहा हूं और फिर अपने लोग इसका डिस्कशन पर अराइव करते हैं, है ना, ठीक है। Four minus two minus five, ठीक है ना। और फोर्थ क्वेश्चन पूछ लिया, let's say four comma two comma minus five. अब मेरा सोचने का तरीका है बड़ा आसान, बड़ा सरल। पहला है वन टू थ्री, पहला है वन टू थ्री, है ना। मैं लिख ही लेता हूं अलग अलग क्वेश्चंस को यहां पर, है ना। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोलता है अपने को, यहां पर लिख लेने से क्या मैं यहां पर ही तुरंत सॉल्व करके भी आपको दिखा दूंगा। एग्जाम में आप लोग को ये सोचना होगा क्योंकि आपको ये डायग्राम नहीं दिया हुआ रहेगा, वो तो अभी आप लोग सोच सके, विजुअलाइज कर सके, इसलिए मैं ये करवा रहा हूं, राइट। तो four comma two comma three या one comma two comma three, whatever is given, ठीक है ना। दूसरा है आप लोग का, दूसरा जो आप लोग को दिया हुआ है वो है four comma minus two comma three, तीसरा है four comma minus two comma minus five, और चौथा वाला है अपना, अपना है चौथा वाला फोर टू माइनस फाइव। सुनिएगा एक एक करके। सबसे पहले one two three, one two three basically क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स वाई और जेड। वन टू थ्री किसको रिप्रेजेंट कर रहा है दोस्तों, एक्स वाई और जेड। मैं सिर्फ ये देख रहा हूं कि एक्स भी पॉजिटिव, वाई भी पॉजिटिव, जेड भी पॉजिटिव। अब मैं सोचता कैसे हूं मैं आपको ये बताता हूं। देखो मैं ये बोल रहा हूं कि अगर एक्स पॉजिटिव है, अगर एक्स पॉजिटिव है, और मैं नहीं, सबसे पहले आप ऐसे सोचो कि ऊपर वाले फ्लोर में या नीचे वाले फ्लोर में, उसको जज करने के लिए आपको क्या देखना पड़ता है, उसको जज करने के लिए आपको देखना पड़ता है जेड। तो जेड क्या है, थ्री है, मतलब जेड पॉजिटिव है। और मैंने आपको क्या सिखाया, फर्स्ट फ्लोर पॉजिटिव है, ग्राउंड फ्लोर नेगेटिव है। तो अगर फर्स्ट फ्लोर पॉजिटिव है, अगर फर्स्ट फ्लोर पॉजिटिव है, मतलब ये बात तय हो गया कि मैं ऊपर वाले फ्लोर में मेरा आंसर है। अब ऊपर वाले फ्लोर में मेरे को चार ऑक्टेंट्स पता है, वन टू थ्री फोर, मतलब मेरा आंसर वन फर्स्ट ऑक्टेंट होगा, सेकंड, थर्ड या फोर्थ में होगा, करेक्ट? जी हाँ सर। तो जेड से मैंने सोचा, फिर मैं सोचा कि राइट में है कि लेफ्ट में है। मेरे को अब राइट में है तो वाई पॉजिटिव होगा, लेफ्ट में है तो वाई नेगेटिव होगा। यहां पर पॉजिटिव है, मतलब ये बात तय है कि राइट में है, क्योंकि पॉजिटिव है, टू है तो टू तो पॉजिटिव है, तो यानी कि राइट में है, ये बात भी तय हो गया। अब दोस्तों एक बात तो रीजनेबली क्लियर है कि क्या तो फर्स्ट होगा या तो सेकंड होगा, क्या तो फर्स्ट ऑक्टेंट होगा या सेकंड ऑक्टेंट होगा। अब ये किस बात पर निर्भर है, सामने है या पीछे है, क्योंकि सेकंड ऑक्टेंट पीछे है, फर्स्ट ऑक्टेंट सामने है, और जवाब है पॉजिटिव। पीछे होता तो माइनस वन होता, ये पॉजिटिव है, प्लस वन है, मतलब the answer is first octant. So इसका आंसर क्या होगा, it lies in the first octant. दोस्तों एवरीबॉडी अग्रीड और नॉट, हाँ ना बोलना पड़ेगा, कम ऑन मेट्स।
Yes sir, very good sir, बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है। हाँ इंटरेस्टिंग है, थैंक यू वेरी मच। और है इंटरेस्टिंग, सही लग रहा है आपको? ओके ग्रेट, चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। अगर अपने आगे बात करें दोस्तों, अगर अपने आगे बात करें, ठीक है ना, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है four comma minus two comma three. सुनिएगा, four comma minus two comma three. अब मैं क्या सोच रहा हूं, मैं हमेशा बोलता हूं कि मैं फ्लोर से पहले सोचता हूं, जेड देख रहा हूं मैं, थ-, थ्री है, मतलब ये बात मेरे को क्लियर हो गया सर कि ऊपर वाले फ्लोर में अपने रह रहे हैं, क्योंकि थ्री है ना, जेड पॉजिटिव है मतलब ऊपर वाला फ्लोर, मतलब आंसर वन टू थ्री फोर में से है। अब सवाल ये उठता है कि लेफ्ट साइड में रह रहे हैं या राइट साइड में रह रहे हैं, वो मैं वाई देखकर जज करूंगा। अब वाई नेगेटिव है, वाई नेगेटिव है मतलब ये बात तो तय है कि अपने लेफ्ट साइड में रह रहे हैं। अब ऊपर वाले फ्लोर में लेफ्ट साइड में दो ही अपार्टमेंट्स है, फ्लैट नंबर थ्री और फ्लैट नंबर फोर, यस और नो। अब मैं क्या देख रहा हूं, अब मैं क्या चेक कर रहा हूं, अब मैं ये चेक कर रहा हूं कि आगे है या पीछे है। अब क्योंकि ये पॉजिटिव है, क्योंकि ये पॉजिटिव है मतलब सामने की तरफ है, तो देखो ये सेकंड होता है, वो थर्ड होता है, तो ये फोर्थ होगा, तो the answer is fourth, fourth octant, the fourth octant is the answer. हाँ सर बात तो बिल्कुल सही कह रहे हो आप, सर बात तो बिल्कुल सही कह रहे हो आप। मैं बोला ठीक है, थैंक यू। आगे बात करते हैं, four minus two comma minus five. मैं वापस से क्या चेक करूंगा, मैं ग्राउंड फ्लोर या टॉप फ्लोर चेक करूंगा। मेरे को माइनस फाइव दिखा सबसे पहले, मतलब जेड, मतलब ग्राउंड फ्लोर में रह रहे हैं, मतलब आंसर फाइव सिक्स सेवन एट में से कुछ है, ठीक है ना। आंसर फाइव सिक्स सेवन और एट में से कुछ है, ये बात मेरे को क्लियर है रीजनेबली। अब मैं देखता हूं four minus two minus five है, ठीक है, माइनस टू है। देखो माइनस टू है मतलब वाई नेगेटिव है, मतलब लेफ्ट साइड में, मतलब आंसर सेवन या एट में से कुछ है, आंसर सेवन या एट में से कुछ है। अच्छा अब क्योंकि फोर है मतलब सामने की तरफ है, तो दी आंसर इज एट, तो दी आंसर इज एट ऑक्टेंट। हाँ सर ये बात तो सही है, सर ये बात तो बिल्कुल सही है। और बताएं सर आप। अब नेक्स्ट है four comma two comma minus five, next है four comma two comma minus five. अब इसके बारे में बताइए, ऐसा ये लोग पूछ रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, दोस्तों मैं आपको बता दूं कि four comma two comma minus five का जब आपको लोकेशन ढूंढना है, मतलब जब आपको लोकेशन बताना है एग्जामिनर को, तो आप सीधा सा बात है ये सोचो कि किस फ्लोर पे हो, नीचे वाले फ्लोर पे हो क्योंकि जेड माइनस फाइव है, ठीक है। और बताओ अब वाई पॉजिटिव है मतलब राइट की तरफ है, मतलब आंसर फाइव या सिक्स में से है। अब सामने है कि पीछे है? सामने है क्योंकि फोर मतलब, अ, फोर लिखा हुआ है विच इज पॉजिटिव, मतलब सामने की तरफ है, तो the answer will be what, fifth quadrant, मतलब फिफ्थ ऑक्टेंट। एक्चुअली क्वाड्रेंट बोलने का आदत हो गया अपने को, फिफ्थ ऑक्टेंट लिखेंगे सही तो ठीक है, बोले कुछ भी, बोलने का नंबर थोड़ी है, फिफ्थ ऑक्टेंट, ठीक है ना। जी हाँ बिल्कुल सर, जी हाँ बिल्कुल सर, ये बात हमारे को क्लियर है। दोस्तों अगर इतना आप लोग कंफर्टेबल हो तो क्या अपने लोग distance and section formula start कर सकते हैं क्या थ्री डी ज्योमेट्री का? बताइए फटाफट बताइए।
क्योंकि अभी तक आप लोग का बेसिकली चल क्या रहा था, three D geometry, three D geometry खेल रहे थे हम लोग। अब अगर आप लोगों का इजाजत होगा तो मैं फिर आगे एलिवेट करूंगा खुद को, आप लोग का परमिशन हो तो। यस सर, हाँ सब बोल रहे हैं हाँ सर, चलिए आगे बढ़िए सर, ठीक है। अब जब मैं बोलता हूं स्टूडेंट्स को कि भाई डिस्टेंस फॉर्मूला है, स्टूडेंट्स लोग का फर्स्ट, अ, ये होता है कि भाई ये तो बहुत मुश्किल होगा, इसमें तो बहुत बड़ा डिस्कवरी करने वाले हम लोग। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आज आप लोग सोचो, अगर जब टू, टू प्लेन सिस्टम में थे आप, मतलब टू डी कर रहे थे आप, तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या था? सीधी सी बात है, अगर दो पॉइंट्स होता था ए और बी, तो डिस्टेंस कैसे निकालते थे इन दोनों पॉइंट्स के बीच में? सर सीधी सी बात है, x one minus x two whole square करते थे plus y one minus y two whole square करते थे और होल में रूट ओवर रहता था, यही करते थे सर हम। तो मैं बोला यार यहां पर भी क्या अलग है, यहां पर भी कुछ अलग नहीं है, ये टू डी में चलता था, थ्री डी में बस जेड भी आ जाएगा और फॉर्मूला में कोई चेंज नहीं है। अच्छा, इसका मतलब x one minus x two whole square plus y one minus y two whole square plus z one minus z two whole square. Sir ये तो बहुत ही आसान है सर। मैं बोला हाँ बिल्कुल। आइए क्वेश्चन है, find the distance between let's say minus one three minus four and one minus three four, इनके बीच में डिस्टेंस निकालना है। अरे तो जनाब अगर इनके बीच में आप लोगों को डिस्टेंस निकालना है, सीधी बात नो बकवास, मान लीजिए ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सीधी सी बात है, आप लिखो पहले फॉर्मूला, फॉर्मूला सबसे पहले लिखना मत भूलना, एग्जामिनर नंबर नहीं देगा, नंबर काटेगा वो, और अपने को चाहिए लाइफ में इज्जत, मतलब फुल मार्क्स, और वो तभी मिलेगा जब अपने लोग आंसर को लिखेंगे प्रॉपरली, ठीक है ना। तो देखो root over x one minus x two यानी कि minus one minus one whole square, समझ रहे हो ना, ये एक्स वन है ये एक्स टू है, वो आप कुछ भी ले सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है ना। X one minus x two क्योंकि होल स्क्वायर हो जाएगा ना तो वो पॉजिटिव होना ही ultimately. Y one minus y two यानी कि थ्री माइनस माइनस थ्री यानी कि three plus three whole square, समझ आया नहीं आया? हाँ सर आया। वैसे z one minus z two यानी कि माइनस फोर माइनस फोर, ठीक है सर, यानी कि two square four, three plus three six, six square thirty six and, uh, minus four minus four यानी कि minus eight and that is sixty four, right. So अगर आप लोग चेक करो तो आप लोगों का रूट ओवर हंड्रेड एंड फोर आया, आप लोगों का root over hundred and four units आया, हंड्रेड एंड फोर। तो अब आप लोग इसको सिंप्लीफाई कर लो, जैसे ये क्या होता है two into two into twenty, six, four into ये हो गया ना, तो यानी कि दो टू का एक टू बाहर, तो root over twenty six units is the distance. Units लिखना मत भूलना, समझ रहे हो ना, जो नहीं समझा उसको समझा दें। Two fifty two, two twenty six, अरे इसके बाद टू थर्टीन करके कोई फायदा नहीं है, क्यों? क्योंकि कोई स्पेयर ही नहीं बनेगा, तो ट्वेंटी सिक्स ही रहने दो, दो टू का एक टू बाहर ले लिए तो two into three twenty six वो वैसे का वैसे रहेगा, तो two root twenty six, there we have it sir. ये है basically about distance, about distance between the two given points. Sir आप बोल रहे हो कि कभी भी कोई डिस्टेंस निकालने के लिए बोलेगा तो ऐसे ही करेगा हम लोग। जी हाँ बिल्कुल, आप लोग ऐसे ही करेगा। आइए नेक्स्ट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन में चले, आइए नेक्स्ट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन में चले जो कि डिस्टेंस फॉर्मूला से आता है। अब डिस्टेंस फॉर्मूला को तो ये लोग अलग-अलग तरीके से प्रूफ करने दे सकते हैं ना आपको। अब आइए नेक्स्ट अपने लोग चलते हैं which is what, uh, collinearity के लिए। यूज डिस्टेंस फॉर्मूला ही करना है sir, nothing you know tough is going on. Question, show that, show that the points minus two comma three comma five, one comma two comma three and, uh, seven comma zero comma minus one are collinear. ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है, ये बताओ यार। मैं बोलता हूं कि सबको पहले तो एक नाम दे दो, ए बी सी, सीधी सी बात है। अब कोलिनियर का मतलब क्या होता है? कोई भी तीन पॉइंट्स कोलिनियर कब होते हैं? कोलिनियर तब होता है जब उन तीनों पॉइंट्स के थ्रू हम एक स्ट्रेट लाइन बना पाए। जैसे मान लो ये, ये और ये, इनके थ्रू मैं एक स्ट्रेट लाइन बना पा रहा हूं तो ये लोग कोलिनियर है। अगर इन तीनों को जोड़कर मैं एक स्ट्रेट लाइन ना बना पाऊं तो ये कोलिनियर नहीं है सर। लेकिन हमारा सवाल ये है कि अब कोलिनियर है या आप साबित कैसे करोगे? मैं बोला यार सीधी सी बात है, ए बी निकाल लो, ए बी निकाल लो, ए बी के बीच का डिस्टेंस निकाल लो, तरीका आपको पता है। बीसी के बीच का डिस्टेंस निकाल लो, तरीका आपको सर पता है। और सिमिलरली एसी के बीच का डिस्टेंस निकाल लो, आपको तरीका पता है। और कोई भी दो ऐड करोगे आप पाओगे कि एनी टू ऐड करने से थर्ड वन आ रहा है, तो बस कोलिनियर है। आप समझो ना, जैसे मान लो एक एग्जांपल ले रहा हूं कि मान लो ये ए बी और बी सी, ए बी को जब आपने ऐड किया और बी सी को जब आपने ऐड किया, मतलब ये ए बी का डिस्टेंस कैलकुलेट किया, बी सी का डिस्टेंस कैलकुलेट किया, तो आपका ए सी आया, तो हो गया ना प्रूफ कि ये एक स्ट्रेट लाइन में है, तभी तो A B plus B C A C हुआ, वरना होता कैसे अगर ये एक स्ट्रेट लाइन में नहीं होता तो। हाँ सर बात सही है, तो सर बस यही करना है, एग्जैक्टली यही करना है, एग्जैक्टली यही करना है। चलिए कर भी लेते हैं, ऐसा क्या बात है, आइए कर भी लेते हैं अपने लोग। रूट ओवर देखो माइनस टू माइनस वन यानी कि minus three whole square plus three minus two यानी कि one whole square plus five minus three यानी कि टू होल स्क्वायर, बराबर सर? जी हाँ बिल्कुल बराबर सर। तो root over nine plus one plus four यानी कि root over fourteen, two seven होता है तो वो two root over fourteen units, let it be. अब अपने बीसी के बारे में बात करते हैं दोस्तों। अगर अपने बीसी के बारे में बात करें तो वन माइनस सेवन यानी कि वन माइनस सेवन यानी कि minus six whole square plus two minus zero यानी कि two whole square प्लस, सुनो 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 सुनो, three minus minus one, three minus minus one मतलब three plus one whole square हो, so that is four square. Sir बात तो ठीक है सर, तो जब आप लोग सॉल्व करोगे आपका कितना आएगा, root thirty six plus four forty and sixteen, यानी कि रूट ओवर फिफ्टी सिक्स, ठीक है, रूट ओवर फिफ्टी सिक्स और सॉल्व किया जा सकता है I guess, हाँ सर किया जा सकता है। कैसे, टू इंटू टू फोर और four into fourteen, four into fourteen अपना फिफ्टी सिक्स होता है, तो मैं इसको टू रूट फोर्टीन लिख सकता हूँ, right, two root fourteen units लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। अगर गलत किया हो तो आप लोग बता देना, ठीक ही किया हूँ, ठीक है, टू ट्वेंटी एट टू फोर्टीन, हाँ ठीक है, दो टू का एक टू बाहर, ठीक है ठीक है, बिल्कुल सही है। ए सी ये सब में क्या चेक कर लेना चाहिए अपने को, और क्या कभी कभी क्या होता है अपने जल्दीबाजी में, क्योंकि सिंपल चीज है, अपने सिंपल चीज में मिस्टेक कर जाते हैं, तो मैं सिंपल, मैं पता है टफ चीज को कम चेक करता हूँ, क्योंकि चांसेस है कि मैंने टफ चीज में ध्यान दिया है तो मेरे को दोबारा चेक नहीं करना पड़ता है। इजी चीज होता है ना तो उसमें मैं गलती ज्यादा कर सकता हूँ, सेम आप लोग के साथ हो सकता है, तो सावधान रहे, सतर्क रहे, ठीक है। तो एसी के बीच में distance minus two minus seven, यानी कि माइनस, देखिए ये माइनस ये माइनस टू माइनस सेवन कितना हुआ, माइनस नाइन हुआ, करेक्ट, तो यानी कि minus nine whole square plus, listen very carefully दोस्तों, और थ्री माइनस जीरो यानी कि थ्री होल स्क्वायर, सर ये तो सीधी सी बात है, कोई दिक्कत ही नहीं है इसके अंदर। और फाइव माइनस माइनस वन, देखो फाइव माइनस माइनस वन यानी कि फाइव प्लस वन यानी कि सिक्स स्क्वायर, सर करेक्ट है जी हाँ सर। तो eighty one plus nine plus thirty six यानी कि दोस्तों नाइनटी प्लस थर्टी सिक्स यानी कि root over one twenty six units, ये डिस्टेंस आया। अब रूट ओवर वन ट्वेंटी सिक्स आप निकालिए, निकालिए बैठ के, अगर आप लोग करेंगे तो three forty two and three fourteen, मतलब एक थ्री इसका आएगा थ्री रूट फोर्टीन यूनिट्स। अब चेक कर लो, समझ रहे हो, three into three into fourteen, तो दो थ्री का एक थ्री बार एंड रूट फोर्टीन। अब आप लोग मजे की बात ये देखो कि A B plus B C आपका कितना आ रहा है, root fourteen plus two root fourteen which is equals to three root fourteen, जो कि असल में ए सी ही है, जो कि असल में ए सी ही है, यानी कि अपने बोल सकते हैं हेंस प्रूफ। अच्छा ये बात है, जी हाँ बिल्कुल ये बात है। अब दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि इसी तरह से ना एग्जामिनर आपको परेशान कर सकता है ये बोल के कि प्रूफ कर इक्विलैटरल ट्रायंगल है। तो यार अगर इक्विलैटरल ट्रायंगल होगा तो ए बी, बी सी और ए सी इक्वल होंगे डिस्टेंस, आपको बोल सकता है आइसोसेलेस है तो कोई भी दो साइड्स इक्वल होगा, मतलब दो डिस्टेंसेस इक्वल होगा। कहने का मतलब ये है कि अपने को फंसना नहीं है सर, अपने को अब फंसना नहीं है जबरदस्ती का, इतना इजी इजी स्टफ में। करेक्ट है सर। आइए दोस्तों डिस्टेंस फॉर्मूला अपने कवर कर चुके हैं, तो अब अपने लोग एक बार हाथ लगा दे Section Formula को भी, और उसके बाद आप लोग बोल सकते हो कि आपका थ्री डी ज्योमेट्री खत्म है। क्या बात करते हो सर, थ्री डी ज्योमेट्री खत्म? हाँ खत्म। तो चलो बात अपने करते हैं Section Formula का। दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं Section Formula का, लिसन वेरी केयरफुली दोस्तों, लिसन वेरी केयरफुली, जब हम लोग बात Section Formula का करते हैं तो क्या होता है, Section Formula होता क्या है? जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको टू डी के केस में याद दिला रहा हूं, हाँ अभी थ्री डी को रेफरेंस नहीं दे रहा हूं। तो आप लोग क्या देखते थे टू डी के केस में, ये देखो, जैसे मान लो ये एक लाइन है, है ना, ए बी है, लाइन ए बी है। आपको बोला जाता था, आपको बोला जाता था कि एक पॉइंट है सी, एक पॉइंट है सी जो इस लाइन को डिवाइड कर रहा है, let's say in the ratio of two is to three internally. Internally मतलब कि जो पॉइंट सी है वो ए और बी के अंदर है, ए और बी के अंदर है, बाहर नहीं है, अंदर है। अपने को बोला जाता था भाई फाइंड सी, अपने को बोला जाता था भाई फाइंड सी, रेशियो दिया हुआ रहता था, let's, let's not write two is to three, मैं लिख देता हूं एम इज टू एन, ठीक है ना, मैं एम इज टू एन लिख देता हूं। सर लिख दीजिए एम इज टू एन। अब दोस्तों आप लोग ध्यान से देखिए, आप लोग का क्या होता क्या था, आप लोग को सी निकालना रहता था, आप लोग को बोला जाता था भाई सी का कोऑर्डिनेट निकाल, अपने को किसका कोऑर्डिनेट मालूम है, ए का एक्स वन वाई वन, और बी का अपने को मालूम है एक्स टू वाई टू। तो सुनो सुनो अपने क्या करते थे, सुनो अपने लोग क्या करते थे, एम इंटू एक्स टू करते थे plus N into X one करते थे, जी हाँ sir, whole divided by M plus N, ये इसका एक्स कोऑर्डिनेट हो गया। और वैसे ही वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, M into Y two plus N into Y one whole divided by M plus one, M plus N, M sorry, ये इसका वाई कोऑर्डिनेट आ गया। तो देखो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट मिल गया आप लोग को। सर बात तो सही है, सर बात तो सही है, लेकिन सर हमारा सवाल है आपसे, मैं पूछा क्या सवाल है, हमारा सवाल ये है आपसे सर कि थ्री डी में ये चीज कैसे करेंगे? थ्री डी में इंटरनली वाला केस, मैं इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों सिखा देता हूं, फिर सम करके दिखाऊंगा, ठीक है। थ्री डी में भी यही है, थ्री डी में भी यही है, कंसेप्ट थोड़ी चेंज हो जाएगा। बस यहां पर जो है आपका ए जो है ये आपका X one Y one Z one दिया हुआ है, ओ, और जो बी आपका वो X two Y two Z two दिया हुआ है, और जो बीच में लेट से पॉइंट के है वो आपको बता रहा है कि भाई जो रेशियो है वो एम इज टू एन है, आपको के का कोऑर्डिनेट्स निकालना है। अरे तो भाई के का कोऑर्डिनेट्स निकालना है इंटरनल ही है, क्योंकि के अंदर में ही है, क्योंकि के अंदर में ही है, इंटरनल वाला ही केस है ये भी। बस इसमें क्या होगा, इसमें भी फॉर्मूला सेम ही रहेगा, formula is not going to change here. अच्छा यहां पर एक चीज, हाँ तो यहां पर formula is not going to change, वो क्या होगा, एक्स कोऑर्डिनेट निकालने के लिए वही same M X two plus N X one whole divided by M plus N, Y वाला निकालने के लिए वही वाई का ऑर्डिनेट निकालने के लिए M Y two plus N Y one whole divided by M plus N, और ये हो जाता था खत्म टू में, थ्री में वापस से एम जेड टू, अच्छा plus N Z one whole divided by M plus N. Sir बस यही बात है क्या? जी हाँ, यही तो कहा मैंने कि बस यही बात है।
सर यार ये तो बहुत ईजी है। मैं बोला हाँ बिल्कुल ईजी है, मैं बोला हाँ बिल्कुल ईजी है, ठीक है। ये इंटरनली वाला केस हो गया थ्री डी में, ठीक है। Section Formula में एक और कंसेप्ट था जो कि एक्सटर्नली के बारे में बात करता था आपसे। Section Formula में एक और कंसेप्ट था जो दोस्तों आपसे एक्सटर्नली के बारे में बात करता था। यस और नो, एक्सटर्नल डिवीजन। सर क्या था एक्सटर्नल डिवीजन? आइए मैं आपको टू डी के केस में पहले रिमाइंड करूँ, फिर थ्री डी पे जाएँगे ना। अब आपको बोलता था कि एक पॉइंट है ए बी, मतलब एक लाइन है A B, I am sorry, जिसके कोऑर्डिनेट्स है लेट से एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू। अब आपको बोला गया कि एक पॉइंट सी है, ठीक है, एक पॉइंट सी है जो एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है ए और बी को इन सर्टेन रेशियो। एक पॉइंट सी है मतलब पॉइंट सी बाहर की तरफ है। एक पॉइंट सी है जो एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है एम इस टू एन के रेशियो में। एम इस टू एन का रेशियो समझते हो? इसका मतलब, इसका मतलब एसी, सुनिएगा, AC is to, please listen very carefully, is to this BC. ओ यहां पर भी वही था, यहां पर भी वही था, AC is to BC, लेकिन ये अंदर था, यहां पर बाहर में है AC is to BC. O M is to N. अच्छा तो सर यहां पर आप लोग सम कैसे सॉल्व करते थे? ये तो कंसेप्ट याद रखने का, समझने का कि लॉजिकली चल क्या रहा है, बट आप लोग सी निकालते कैसे थे? अगर आप लोग को याद हो दोस्तों तो इसमें भी आप लोग सेम चीज करते थे, बस प्लस की जगह, हाँ सही बोल रहे हो, सुनाई पड़ रहा है, माइनस करते थे। सिमिलरली वाई के लिए भी, वाई के लिए भी आप क्या करते थे? प्लस की जगह सर माइनस ही करते थे हम लोग। मैं बोला परफेक्ट, मैं बोला परफेक्ट। यहां पे सर क्या करना है? यहां पर भी सेम करना है। Welcome to the three D world. Three D में क्या ऐड होगा? थ्री डी में we will also do same चीज होगा, सेम कंसेप्ट होगा। We will also do M Z two minus N Z one by M minus N. अरे क्योंकि थ्री पॉइंट सिस्टम है ना, थ्री डी सिस्टम है, तो जेड वाला वैल्यू भी तो निकालना पड़ेगा आपको। अच्छा तो ये बात है, जी हाँ बिल्कुल ये बात है। आइए एक क्वेश्चन लें अब अपने लोग, जिससे अपने लोग को पूरा मामला समझ में आए, राइट। और एक क्वेश्चन इनफ है in order to understand this, है ना। आइए क्वेश्चन है, find the coordinates, find the coordinates, find the coordinates of the point, find the coordinates of point which divides, which divides the line segment, एक ऐसा line segment which divides the line segment joining, कौन से दो पॉइंट ज्वाइन हो रहे हैं sir? Which divide the line segment joining minus two comma three comma five and one comma minus four comma six in the ratio, in the ratio, listen very carefully दोस्तों, in the ratio number one two is to three internally, और दूसरा two is to three externally. अच्छा जी हाँ सर, मतलब आप लोग को ए और बी बेसिकली दे दिया सर, बात तो सही है। अपने लोग सबसे पहले इंटरनली को सॉल्व करेंगे, सबसे पहले अपने क्या करेंगे, इंटरनली को करेंगे। अपने लोग बोलेंगे let the point be C, let point be C. अब सी का एक्स वाला वैल्यू, अब सी का एक्स वाला वैल्यू अगर आपको निकालना है तो आपको क्या करना होगा, M x two plus N x one by M plus N. ऐसे रे-, ऐसे सिनेरियोज में ना आप लिख लो, एम क्या है टू, एन क्या है थ्री। अच्छा X one Y one Z one भी लिख लो, X one Y one Z one भी लिख लो आप लोग, ये सब वैल्यूज लिख के रखना चाहिए अपने पास, माइनस टू थ्री फाइव, और similarly X two Y two Z two, X two Y two Z two क्या वन माइनस फोर और सिक्स दोस्तों, ठीक है जी हाँ बिल्कुल सर सही है। अब सर बताओ अब क्या करना है, अब इसका एक्स कोऑर्डिनेट्स क्या होगा, एम इंटू एक्स टू यानी कि one plus N into X one यानी कि minus two whole divide by M plus N यानी कि टू प्लस थ्री यानी कि फाइव। तो बेसिकली क्या हुआ, two three into minus two यानी कि माइनस सिक्स बाई फाइव यानी कि minus four by five. X का वैल्यू आ गया, एक्स कोऑर्डिनेट आ गया, सी का वाई वाला वैल्यू निकालना है, सेम फॉर्मूला लिखना जरूरी है, ये प्लीज ध्यान रखें बात को एवरीबॉडी, सर याद रखिएगा, N Y one whole divided by M plus N, यानी कि सुनो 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 सुनो, M two into minus four यानी कि माइनस एट, करेक्ट है सर? जी हाँ बिल्कुल करेक्ट है, मैं वही कर रहा हूँ, two into minus four plus N यानी कि थ्री इंटू वाई वन यानी कि three into three, correct, whole divided by two plus three यानी कि फाइव। तो देखो क्या हुआ, माइनस एट प्लस नाइन यानी कि वन बाई फाइव आया, परफेक्ट, जी हाँ बिल्कुल सर। और सी का जेड वाला ऑर्डिनेट भी निकाल लीजिए, परफेक्ट सर परफेक्ट, मजा आ गया सर। तो अगर आप लोग जेड वाला ऑर्डिनेट निकालेंगे तो आपका कितना आएगा देख लीजिए, two into M into Z two यानी कि टू इंटू सिक्स, ठीक है ना, M Z two plus N Z one whole divided by M plus N, formula लिखना ना भूलें, तो यानी कि two into six, two into six plus N Z one यानी कि three into five, three into five whole divided by M plus N यानी कि फाइव हो गया, तो ट्वेल्व प्लस फिफ्टीन यानी कि twenty seven, twenty seven divided by five आया, राइट सर? जी हाँ बिल्कुल सर। अब मैं क्या कह रहा हूं आप लोग को, ये हो गया आपका इंटरनल वाला केस। तो आप जो पॉइंट है, लेट द पॉइंट भी क्या लिया था आपने, let the point be C, तो जो सी का अल्टीमेट कोऑर्डिनेट्स आया उसको एक साथ लिखना मत भूलिए, minus four by five comma one by five comma, uh, twenty seven by five, खत्म। इंटरनल डिवीजन का अगर हो रहा है तो सी का आंसर ये है। सर सवाल है एक्सटर्नल डिवीजन का, अरे मैं बोला यार Let the point be D, external division के लिए मतलब सेम पॉइंट लेना नहीं चाह रहा मैं, और क्या, let the point be D. अच्छा पार्ट टू लिख देता है उसको, पॉइंट टू, पार्ट टू लिख देता हूं। अब देखो सी का एक्स वाला, डी का एक्चुअली डी का एक्स वाला पार्ट कैसे निकलेगा, M x two minus N x one by M minus N. अब देखो एम माइनस एन है तो यार आप लोग को मालूम है थ्री माइनस टू हो, एंड टू माइनस थ्री है तो that is, that is minus one, correct, that is minus one because two is to three है तो दैट इज माइनस वन है ना। ये बात तो तय है ना कि सर माइनस वन आएगा, चाहे वाई हो चाहे जेड हो उसके नीचे, करेक्ट सर, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट। अब मैं क्या बोलता हूं कि यार करना तो यही, इसी को माइनस है तो बार बार देख क्या रहे हो, देखो टू इंटू वन टू और थ्री इंटू माइनस टू कितना होता है माइनस सिक्स, तो ये देखो ये माइनस सिक्स है और ये टू है, तो टू माइनस माइनस सिक्स करना यानी कि टू प्लस सिक्स करना है आप लोग को, समझ गए ना। तो टू प्लस सिक्स कितना होता है एट, यानी कि इसका आ गया माइनस एट। सर बात तो बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप। सिमिलरली वाई के लिए भी कर लो, देखो ये जो दो आपस में प्लस हो रहे हैं माइनस एट और नाइन, इसी को आपस में माइनस करना है, तो माइनस एट माइनस नाइन कितना होगा माइनस सेवनटीन, ओके तो minus seventeen by minus one यानी कि वन, सॉरी सेवनटीन, सॉरी सॉरी हाँ ठीक है। और अगर अपने z का बात करें तो twelve minus fifteen, right, two into six twelve और थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन, तो ट्वेल्व माइनस फिफ्टीन अपने लोग का हो गया माइनस थ्री, करेक्ट, जी हाँ सर, कर दो फॉर्मूला लिख दीजिएगा बस। तो अपने लोग का अगर एक्सटर्नल डिवीजन का केस है तो डी के कोऑर्डिनेट्स हमारे आ गए माइनस एट, सेवनटीन और three. And there you have it दोस्तों। सर सबको बात क्लियर है क्या? हाँ ना बोलिए फटाफट, हाँ ना बोलिए। एंड इस तरह से होता है हमारा थ्री डी ज्योमेट्री। कुछ पैरेललोग्राम, रोम्बस से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं which is no less than वो टू डी का concept, right. This is how it's done. दोस्तों सबको क्लियर है क्या? बताइए यस और नो। Yes sir, very good, हाँ सर बहुत इजी है, correct, very good, very very good. So my dear friends, so my dear friends, let's wind up for the day, ठीक है, चलो बाय बाय।